नमस्कार दोस्तों, मैं पुनीत, इस वीडियो में आपका स्वागत है। हम लोगों ने पिछले वीडियो में bacteria के बारे में चर्चा की थी। इस वीडियो में हम लोग archaebacteria, Actinomycetes, mycoplasma, Rickettsia, Chlamydias और स्पायरोचीट के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, archaebacteria जो होता है ये बहुत ही हार्श कंडीशन में पाया जाता है, यानी कठिन से कठिन परिस्थितियों में अपने आप को सर्वाइव कर लेता है। इसका जो हैबिटेट होता है काफ़ी हार्श होता है, ठीक है, एक्सट्रीम कंडीशन होता है, मतलब जैसे एक्सट्रीम साल्ट कंडीशन हो तब भी ये पाया जा सकता है, उस कंडीशन में इसको halophiles कहते हैं। या बहुत ही अधिक गर्म झरने जो होते हैं, जैसे जो ज्वालामुखी होता है वहाँ से जो गर्म वाष्प निकलता है, जो गर्म पानी होता है, वहाँ पर भी ये पाए जा सकते हैं, वहाँ उस कंडीशन में इसको थर्मोएसिडोफिल कहा जाएगा। या मार्सी एरिया में भी पाया जाता है, वहाँ पर इसको मिथेनोजेंस कहा जाता है। archaebacteria का जो स्ट्रक्चर होता है, इसके सेल वॉल का जो स्ट्रक्चर होता है कुछ विशेष तरह का होता है, जिससे कि ये हार्श कंडीशन में अपने आप को सर्वाइव कर लेते हैं। हार्श कंडीशन का मतलब बहुत कठिन परिस्थिति, एक्सट्रीम परिस्थिति, जैसे high acidity, high marshy, high salty condition, high temperature की कंडीशन में ये सर्वाइव करने में सक्षम होता है, ठीक है। देखिए, मिथेनोजेंस जो होता है ये रूमिनेंट के गट्स में भी पाए जाते हैं। रूमिनेंट्स मतलब जानते हैं क्या होता है? रूमिनेंट्स ऐसे एनिमल्स होते हैं जो जुगाली करते हैं, पगड़ी करते हैं, ठीक है। तो अपने भोजन को पहले घास को खा लेते हैं, उसके बाद फिर पगड़ी करते हैं, जैसे गाय, भैंस, हिरन, ये सब रूमिनेंट एनिमल्स में आते हैं। तो उनके अंदर ये, उनके गट्स के अंदर ये मेथेनोजेंस bacteria पाए जाते हैं, जहाँ से वो मीथेन का प्रोडक्शन करते हैं। इसके अलावा जो मार्सी एरिया होता है, दलदली ज़मीन होती है, जैसे धान का खेत, ठीक है, वहाँ पर भी ये मेथेनोजेंस bacteria पाए जाते हैं। एक रिपोर्ट आई थी कि इस समय सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस इफेक्ट पैदा करने वाला कौन सा गैस है, तो उसमें मीथेन के बारे में उसमें चर्चा की गई थी। ये कहा गया था कि जो नॉर्थ ईस्ट कंट्रीज़ हैं, जैसे मलेशिया, थाईलैंड, इंडोनेशिया, फिलीपींस, वहाँ पे चावल की खेती काफ़ी अधिक होती है और वो मार्सी एरिया होने की वजह से वहाँ से मीथेन गैस काफ़ी मात्रा में निकलता है, ठीक है। तो इसके लिए मीथेन गैस के एक्सक्रीशन के लिए archaebacteria जिम्मेदार होता है। तो थोड़ा archaebacteria को हम लोग डिटेल में पढ़ लेते हैं। Archaebacteria एंशिएंट लिविंग फासिल है, सबसे प्राचीन फासिल है, मतलब दुनिया में सबसे पहले लिविंग बीइंग archaebacteria ही आया, ठीक है। ये एक्सट्रीम एडवर्स कंडीशन में भी जिंदा रह सकता है। इसका सेल वॉल प्रोटीन और नॉन सेलुलोजिक पॉलीसेकेराइड का बना होता है। इसमें पेप्टिडोग्लाइकान नहीं होता है, जो कि bacteria में पाया जाता है, ठीक है। इसके सेल वॉल में ग्लाइकोप्रोटीन, स्यूडोम्यूरिन और नॉन सेलुलिक पॉलीसेकेराइड्स होते हैं।
स्यूडोम्यूरिन जो होता है ये एक तरह का पेप्टिडोग्लाइकान होता है जो कि बैक्टीरियल एन एसिटिल म्यूरेमिक एसिड से बिल्कुल अलग होता है। तो इसका जो पेप्टिडोग्लाइकान होता है उसको बोलते हैं एन एसिटिल ओसोम्यूरोनिक एसिड, ठीक है। जबकि bacteria में नाम पाया जाता है एन एसिटिल म्यूरेमिक एसिड। इसके अलावा इसमें डी अमीनो एसिड का भी अभाव होता है, ठीक है। ये विशेष तरह के सेल वॉल होने की वजह से यह इसका जो सेल वॉल जो होता है काफ़ी रेजिस्टेंस हो जाता है। इसके सेल मेम्ब्रेन में ब्रांच चेन लिपिड होती है जिसको फाइटोनॉल साइड चेन कहते हैं। जबकि जो आम you bacteria होते हैं, जो सामान्य bacteria होता है, उसमें ब्रांच चेन लिपिड नहीं होती। अभी मैं इसको फिगर के द्वारा आपको समझाऊंगा। अब देखिए, ब्रांच चेन लिपिड होने की वजह से इसके जो सेल मेम्ब्रेन जो होती है उसकी फ्लूइडिटी काफ़ी कम हो जाती है, काफ़ी वो फ्लूइडिटी नहीं होता है, फ्लूइडिटी डिक्रीज कर जाती है, ठीक है। अब देखिए इस फिगर में आप समझिए ध्यान से। देखिए जैसे जो you bacteria होता है उसमें यस एस्टिल ग्लूकोसामीन होता है और एल एस्टिल म्यूरेमिक एसिड होता है, यानी नाग और नाम, आपने bacteria वाले सेक्शन में इसको पढ़ा था। इसमें जो होता है एन एस्टिल ग्लूकोसामीन तो होता ही है, लेकिन एल एस्टिल म्यूरेमिक एसिड की जगह पे एन एस्टिल मतलब नाम की जगह पे एन एस्टिल ओसोम्यूरोमिनिक एसिड पाया जाता है, जैसा कि मैंने भी पीछे बताया आपको, ठीक है। ये खास चीज़ होने की वजह से archaebacteria you bacteria से अलग होता है। अब देखिए जो इसका सेल मेम्ब्रेन होता है, सेल मेम्ब्रेन में सबसे पहली बात तो जो archaebacteria होता है उसमें साइड चेन पाया जाता है। देखिए साइड चेन पाया जा रहा है ये ये ठीक है, जबकि यहाँ पर साइड चेन नहीं है। ये देखिए साइड चेन यहाँ पे नहीं है इस जगह पे, ठीक, यानी कि सेल मेम्ब्रेन में साइड चेन पाया जाता है जिससे कि इसके जो लिपिड लेयर होती है उसकी फ्लूइडिटी घट जाती है। इसके अलावा इसमें ईथर लिंकेज पाया जाता है archaebacteria में, जबकि you bacteria में एस्टर लिंकेज पाया जाता है। ये बहुत ही बड़ा अंतर है, ठीक है। archaebacteria में ईथर लिंकेज और you bacteria में एस्टर लिंकेज पाया जाता है, जिसकी वजह से यह लाइसोजाइम और पेनिसिलिन के प्रति रेजिस्टेंस हो जाता है, ठीक है। बात समझ में आई। अब देखिए दूसरा अंतर ये होता है कि you bacteria में जो उसका टी आर एन ए होता है, उसके टी आर एन ए में जो अमीनो एसिड, पहला अमीनो एसिड होता है वो फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन होता है, एफ मेट फॉर्मुलेटेड मेथियोनिन, जबकि archaebacteria में सिर्फ मेथियोनिन होता है, ठीक है। ये बहुत बड़ा अंतर होता है। अब देखिए जैसा भी हम लोगों ने पहले चर्चा की कि मेथनोजेंस होते हैं, थर्मोएसिडोफिल्स होते हैं, ठीक है, और हेलोफिल्स होते हैं। हेलोफिल्स जो होता है हाई साल्टी एरिया में पाया जाता है। थर्मोएसिडोफिल जो होता है ये हॉट स्प्रिंग में पाया जाता है, ठीक है, जैसे वाल्केनो वेंट, ठीक है। मेथनोजन जो होता है मार्सी स्वाम्प में पाया जाता है।
तो ये archaebacteria का कुछ आउटलाइन हो गया। ये तीन तरह के bacteria अभी हम लोगों ने चर्चा की, मेथनोजीन्स, हेलोफिल्स, थर्मोएसिडोफिल्स। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। मेथनोजीन्स जो bacteria होता है ये ऑब्लिगेट एनारोबिक होता है, ठीक है, ऑब्लिगेट एनारोबिक और मार्सी हैबिटेट में पाया जाता है। यह जो है सी ओ टू मेथनॉल और सी एस फॉर्मिक एसिड को मीथेन में बदलने में सक्षम होता है, इसलिए इसे मेथनोजेंस कहा जाता है। इसकी वजह से इसकी जो ये प्रॉपर्टी, खास तरह की प्रॉपर्टी होती है, इसकी वजह से हम गोबर गैस प्लांट में मेथनोजेंस bacteria का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा जैसा अभी हमने पहले बताया कि ये रूमिनेंट के गट में भी पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल है मेथनोकॉकस, मेथनोबैक्टीरियम, मेथनोसर्सिना, मेथनोस्पाइरुलम, ठीक। इसके बाद आता है आपका हेलोफिल्स, जो कि हाई साल्टी एरिया में पाया जाता है, नमक जहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है वहाँ पे पाया जाता है, ठीक है। और ये ग्राम निगेटिव होता है, ठीक है। ये एरोबिक कीमोहेट्रोट्रॉफिक होता है, देखिए याद करिएगा, वो एनएरोबिक था, हेट्रोट्रॉफिक था, और ये एरोबिक होता है हेलोफिल्स, ठीक है। और इसमें बैक्टीरियोरोडोप्सिन्स नामक पिगमेंट पाई जाती है, ठीक, जो हाई लाइट इंटेंसिटी को एब्जॉर्ब कर लेती है, और ये एटीपी का सिंथेसिस करता है। लेकिन जो एटीपी इसका बनता है उस एटीपी का प्रयोग फूड सिंथेसिस में नहीं किया जाता है, ठीक। इसमें सेप वैक्यूल्स नहीं होते हैं हेलोफिल्स में, ठीक है, इसलिए इसको प्लाज्मलाइज होने का चांसेस कम होता है, ठीक। इस लाइन को बड़ा ध्यान से देखिए, sap vacuoles are absent in halophiles, hence they can not plasmolyse in high salt concentration. Plasmolyse जानते ही है ना, जब किसी सेल को हम हाई कंसंट्रेटेड मीडियम में रख देंगे, हाई कंसंट्रेटेड मीडियम में सेल को रख देंगे, तो क्या होगा कि जो वाटर जो होगा, वाटर, ठीक है, वो अब बाहर की तरफ निकलने लगेगा इस तरह से, जिससे जो इसका प्रोटोप्लाज्म है ये पूरा श्रिंक कर जाएगा एक जगह पे, किसी कॉर्नर पे। इसी कंडीशन को हम प्लाज्मोलिसिस कहते हैं, ठीक। लेकिन ऐसा archaebacteria में नहीं होता। क्यों नहीं होता है? क्योंकि इसमें सेप वैक्यूल्स नहीं पाए जाते हैं। इसके अलावा इसके अंदर, इसके सेल के अंदर KCl होता है, ठीक है, पोटेशियम क्लोराइड, जो कि इसके आस्मोटिक कंसंट्रेशन को बैलेंस करके रखता है, ठीक है।
अब आ जाइए thermoacidophiles. Thermoacidophiles bacteria high temperature में पाए जाते हैं और हाई एसिडिटी कंडीशन में पाए जाते हैं। हाई टेम्परेचर और हाई एसिडिटी कंडीशन में, ठीक है। अब हाई टेम्परेचर कहाँ पे होता है, आप जानते ही हैं कि जो बाल्कनो वेंट्स होते हैं, ज्वालामुखी का जो जहाँ पे ज्वालामुखी निकलता है तो उसमें क्या होता है, बरसात के दिनों उसमें पानी भर जाता है, लेकिन उसका पानी उबलता रहता है और सल्फर के प्रेजेंस में वो पानी काफ़ी एसिडिक हो जाता है, जिससे वहाँ का पीएच जो होता है लगभग दो तक भी पहुँच जाता है और उसका जो टेम्परेचर अस्सी तक होता है। तो इसी टेम्परेचर में मतलब लो पीएच कंडीशन पर भी और हाई टेम्परेचर कंडीशन पर भी ये bacteria सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल उसका हो गया थर्मोप्लाज्मा, थर्मोप्रोटियस, ठीक है। ये कीमोसिंथेटिक नेचर का होता है, ठीक है। इसके बाद थर्मोसिडोफिल जो होता है ये आ, इसके बारे में आपको बता दें कि ये क्यों इतना हाई टेम्परेचर पे रह सकता है और लो पीएच पे कैसे ये सर्वाइव कर सकता है। तो मैंने अभी जैसे मैंने बताया कि अभी इसके सेल मेम्ब्रेन में जो होती है ब्रांच चेन लिपिड होती है, अभी मैंने बताया, ठीक है। और इसके अंदर रेजिस्टेंस एंजाइम्स होता है जो कि हाई टेम्परेचर को रेजिस्ट कर सकता है, ठीक है। इसको लिविंग फॉसिल कहते हैं। लिविंग फॉसिल का मतलब ये एंशिएंट लिविंग बीइंग है, सबसे पुराना लिविंग बीइंग। अब आ जाते हैं हम लोग Actinomycetes पे। यह दूसरा Monera है, यह भी प्रोकैरियोट्स होता है। इसमें देखिए ये लगभग bacteria की तरह ही होता है। पहले इसको bacteria में ही रखा जाता था, लेकिन बाद में इसे अलग कर दिया गया और इसे Ray fungi भी कहते हैं। Ray fungi इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें फिलामेंटस स्ट्रक्चर पाया जाता है, लेकिन पूरी तरह से फंजाई इसलिए नहीं होता है क्योंकि इसके सेल क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं। इसलिए इसको हम intermediate form of bacteria and fungi, यानी आप कह सकते हैं कि ये bacteria और फंजाई के बीच का लिंक है, link between bacteria and fungi, ठीक है। आ, इसका example Nocardia, Mycobacterium, Corynebacteria, Frankia, Streptomycin, ठीक है। ये जो होता है इसके अंदर इसके सेल वॉल में माइकोलिक एसिड पाया जाता है और ये ग्राम पॉजिटिव नेचर का होता है, ठीक है। ये facultative anaerobic saprotrophic non motile होते हैं, ठीक है। और ज़्यादातर ये डेड ऑर्गेनिज्म पे, डेड मटेरियल पे ग्रो करते हैं। और इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है कोनिडिया के द्वारा होता है, स्पोरेंजियोस्पोर के द्वारा होता है, ओडिया के द्वारा होता है और फ्रेगमेंटेशन के द्वारा होता है, ठीक है। अब इसके फिगर को हम देख के अभी इसके पूरे उसको समझ लेते हैं। ये वाले फिगर में देखिए यहाँ पे कोनिडिया के द्वारा रिप्रोडक्शन होता है, ये कोनिडिया है, ये कोनिडिया जो बना हुआ है, ये कोनिडिया जिसके ऊपर बनता है उसको हम कोनिडियोफोर कहते हैं। ठीक फंजाई की तरह इसमें भी स्ट्रक्चर पाया जाता है।
ये स्पोरेंजियोस्पोर है, स्पोरेंजियम के अंदर बन रहा है। ये आर्थोस्पोर्स है या ओइडिया है, ठीक है। काफ़ी कुछ ये bacteria फंगल्स के साथ सिमिलरिटी शो करता है, लेकिन क्योंकि इसका जो सेल होता है ये प्रोकैरियोट्स होता है, इसलिए इसको हम फंजाई में नहीं रखते हैं। अब इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पे आ जाते हैं। सबसे पहले तो एंटीबायोटिक का सोर्स है, जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियस, इससे स्ट्रेप्टोमाइसिन निकलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिस राइमोसस टेरामाइसिन और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन निकलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिन इरिथ्रियस, इससे एरिथ्रोमाइसिन निकलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिन बेलोजुअली लेवेंडुली से क्लोरोमाइसिटीन्स निकलता है, क्लोरोफेनिकॉल्स निकलता है। फ्रेडी से नियोमाइसिन निकलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिस पोइनसे से पोनिसेसियस से बायोमाइसिन निकलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिस निवेयस से नोवाबायोसिन निकलता है। स्ट्रेप्टोमाइसिस नॉर्सी से नाइस्टेरिन निकलता है और स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरियोफेसियन से क्लोरोटेट्रासाइक्लिन निकलता है। बहुत इंपॉर्टेंट एंटीबायोटिक होती है ये क्लोरोटेट्रासाइक्लिन, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो फ्रैंकिया जो होता है ये सिम्बियोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, लेकिन non root non leguminous plant में, ठीक है। जैसे एलनस, ब्रेक इंपॉर्टेंट है ये, मेरिका, कैजुराइना, कैजुराइना, ठीक है। देख लीजिए इसको ध्यान से। आ, इसकी पीडीएफ फाइल मैं दूंगा, आप अपने ईमेल सेंड कीजिए, मैं आपको उस पर ईमेल कर दूंगा, या आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पे सारी पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंटीबायोटिक के सोर्स के लिए। जितने भी आप इंपॉर्टेंट एंटीबायोटिक देख रहे हैं सब इसी में से निकल रहा है, ठीक है। लगभग सौ से अधिक एंटीबायोटिक निकलता है Ray fungi से या Actinomycetes से। अब आ जाइए mycoplasma पे। mycoplasma देखिए, इसको सबसे पहले जो खोजा था उनका नाम था नोकार्ड और राउस, ठीक है। इसे पीपीएलओ भी कहा जाता है, प्लीरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, ठीक है, क्योंकि ये प्लूरल मेम्ब्रेन में सबसे पहले जो लंग्स की प्लूरल मेम्ब्रेन्स होती है वहाँ पे सबसे पहले इसे खोजा गया था। एक किसी कैटल के लंग्स के प्लूरल मेम्ब्रेन में इसको सबसे पहले खोजा गया था, इसलिए पीपीएलओ इसको नाम लिया दिया गया, प्लीरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। इसे जोकर ऑफ the plant kingdom भी कहते हैं, क्योंकि ये अपने रूप को, अपने स्वरूप को हमेशा बदलते रहते हैं, ठीक है। ये हमेशा चेंज होता रहता है, क्योंकि इसके ऊपर सेल वाल तो होती नहीं है, इसलिए कभी गोल हो जाते हैं, कभी लंबे हो जाते हैं, कभी स्फेरिकल हो जाते हैं, कभी रॉड शेप हो जाते हैं, कभी क्यूबॉइडल हो जाते हैं, मतलब ये अलग अलग शेप में ये बदलते रहते हैं due to the absence of cell wall, ठीक है। नोआक ने इसको mycoplasma नाम दिया, ठीक है।
ये प्लूरोमार्फिक होता है। प्लूरोमार्फिक का मतलब होता है जिसके, जिसका कोई निश्चित आकार ना हो, हमेशा आकार जिसका बदलता हो। स्फेरिकल हो सकता है, ग्रेनुलर हो सकता है, कोक्वाइड्स हो सकता है। ये देखिए स्ट्रक्चर है इसका। जो सबसे खास बात ये होती है कि इसमें इसका जो बाहरी लेयर होता है ये, ये तीन लेयर लाइपोप्रोटीन मेम्ब्रेन का बना होता है, ट्रिपल लेयर लाइपोप्रोटीन मेम्ब्रेन का। ठीक है, ये आप देख रहे हैं लाइपोप्रोटीन मेम्ब्रेन ट्रिपल लेयर होता है। ठीक है, इसमें ये इस तरह से देखिए, ये अगर इसको आप लैब में देखेंगे तो ये एक तरह से आपको जैसे एग अन सेमी फ्राइड एग को अगर तावे पर रख दिया जाए तो किनारे का चीज़ ट्रांसपेरेंट होता है, बीच का जो होता है नॉन ट्रांसपेरेंट होता है, उस तरह से ये दिखता है। ठीक है, इसमें साल्युबल आर एन ए इसके प्रोटोप्लाज्म होता है, डी एन ए होता है, डीएनए सर्कुलर नहीं होता है लेकिन डबल स्टैंडर्ड होता है, साल्युबल प्रोटीन पाई जाती है, एलिमेंट्री बॉडी पाई जाती है जो कि इसके रिप्रोडक्शन में हेल्प करती है। इसके अलावा इसमें मेटाबोलाइट्स पाए जाते हैं। ठीक है, ये पीपीएलओ या mycoplasma का स्ट्रक्चर है। तो mycoplasma की सबसे खास बात होती है कि इसमें किसी भी तरह का सेल वॉल नहीं होता। ये सेल वॉल न होने की वजह से ग्राम निगेटिव होता है, ये ग्राम निगेटिव टेस्ट को शो करता है। ठीक है, देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है cell membrane is the outermost limiting layers, it is trilamellar unit membrane structure, lack cell wall, cell wall नहीं होता है। ठीक है, और ये bacteria से छोटे होते हैं क्योंकि ये बैक्टीरियोलॉजिकल फिल्टर से छन कर नीचे आ जाते हैं, pass through the bacteriological filter. ठीक है, सेप्रोट्रॉफिक होते हैं, स्मॉलेस्ट प्रोकैरियोट्स है, ये सबसे छोटा प्रोकैरियोट्स माना जाता है। आप कह सकते हैं स्मॉलेस्ट सेल भी आप इसको कह सकते हैं पीपीएलओ को। ग्राम निगेटिव होता है क्योंकि सेल वॉल इसमें होती नहीं है। ठीक है, और इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो एलिमेंट्री बॉडीज़ के द्वारा होता है। अब इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट को देख लेते हैं। ये कई प्लांट में और एनिमल्स में डिजीज़ उत्पन्न करता है। जैसे प्लांट में ये विच ब्रूम डिजीज़ पैदा करता है, ब्रिंजल लिटिल लीफ, ये क्वेश्चन आ चुका है, little leaf of the brinjal causes by mycoplasma, sesame phalloid cause करता है, एस्टर येलो डिजीज कॉज करता है, बंची टॉप ऑफ पपाया भी क्वेश्चन आया हुआ है, डिजीज कॉज करता है, सैंडल स्पाइक्स ये भी क्वेश्चन पूछा गया है स्पीसीज बॉटनी के पेपर में।
एनिमल्स में ये प्लूरोनिमोनिया करता है, जहाँ मैंने बताया कि कैटल्स में सबसे पहले इसको यहीं से खोजा गया था। लंग्स के प्लूरल मेम्ब्रेन में सबसे पहले ये खोजा गया था। जेनिटल्स में जो ऑर्गन्स होते हैं उसमें इन्फ्लेमेशन काज करता है और इसके अलावा मैन में इन्फर्टिलिटी कॉज करता है, ठीक है। और कुछ हद तक ये न्यूमोनिया जैसे प्राइमरी एटिपिकल न्यूमोनिया भी कॉज करता है। अब देखिए इसके अलावा कुछ और भी Monera है जिसके बारे में हम लोग जानें, जैसे कि रिकेट्स। रिकेट्सी जो होता है इसको सबसे पहले एस टी रिकेट्स ने खोजा था, ठीक है। कहाँ से ये राकू Rocky Mountain spotted fever cause कर रहा था, वहीं से इसको खोजा। देखिए एस टी रिकेट्स के नाम पर ही इसका नाम रिकेट्सी पड़ा, क्योंकि जब ये इस पर इस अपना काम कर रहे थे, इस पर वर्क कर रहे थे, उसी समय उनको क्यू फीवर फीवर हो गया और उनकी डेथ हो गई, ठीक है। तो क्यू फीवर काज करने वाला जो ऑर्गेनिज्म होता है वही रिकेट्स होता है, जिसका नाम कॉक्सिएला बर्नेटी है, ठीक है। रॉकी माउंटेन फीवर जो होता है रिकेट्सिया रिकेट्सी से होता है, ठीक। तो ये ये भी एक तरह का bacteria ही होता है, थोड़ा सा डिफरेंट होता है bacteria से, इसलिए इसको एक अलग ग्रुप में रखा गया, इसको रिकेट्स बोलते हैं, क्योंकि ये ऑब्लिगेट इंट्रासेलुलर पैरासाइट होता है, मतलब सेल के अंदर पैरासाइट होता है, ऑब्लिगेट इंट्रासेलुलर पैरासाइट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑब्लिगेट इंट्रासेलुलर पैरासाइट, ठीक। इसी तरह क्लेमाइडीज होता है। क्लेमाइडीज होता है ये एनर्जी पैरासाइट इसको कहा जाता है, क्योंकि इसके पास ये होस्ट सेल में एटीपी के लिए डिपेंड रहता है, क्योंकि इसके पास कोई अपना एटीपी जनरेटिंग सिस्टम नहीं होता है। ये obligate intracellular parasite of the vertebrates होता है, ठीक है। इसमें भी एलिमेंट्री बॉडीज पाई जाती है mycoplasma की तरह, ये भी एलिमेंट्री बॉडी से ही रिप्रोडक्शन करता है। इसका एग्जाम्पल है ट्रेकोमा, आई डिजीज, ठीक है। कंजवाइटिस, जो कंजवाइटिस होता है वो भी क्लेमाइडी से ही होता है, जो आंखें लाल हो जाती हैं, जिसको आँख आना कहा जाता है, ठीक है। Conjunctivitis, conjunctivitis trachomatis, conjunctivitis trachomatis, Chlamydias trachomatis के कारण ये होता है। और इन्फ्लुएंजा की तरह एक डिजीज़ होता है जिसको बोलते हैं सीटेकोसिस, ठीक है, वो भी क्लेमाइडियाज से भी होता है। देखिए bacteria को बर्जे ने क्लासिफिकेशन दिया था, ठीक है, bacteria के लिए, तो मैनुअल ऑफ डिटरमाइनिंग बैक्टीरियोलॉजी कहा जाता है। जोसेफ लिस्टर जो थे पहले वैज्ञानिक थे, ठीक है, जिन्होंने टेक्निक डेवलप की है सेक्टिव कल्चर की, ठीक है, जोसेफ लिस्टर ने, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए इसको बता दिया जा रहा है। देखिए जो स्यूडोमोनास प्यूरिटा होता है जिसको सुपर बग बनाया गया था, ठीक है, ये ऑयल पोल्यूशन को ख़त्म करने में सहायक होता है। आनंद चक्रवर्ती ने इनको इसको बनाया था, डेवलप किया था। स्यूडोमोनास पुटिडा में कई तरह के अलग-अलग bacteria से प्लाज्मिड को एक ही bacteria में डाल दिया, इसको सुपर बग कहा गया, ठीक है। इसी तरह Nostoc develop symbiotic association with Gunnera stem and Trifolium root, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब इसके बाद आ जाइए, आप ये देख लीजिए थोड़ा सा। एडवर्ड जेनर जो थे, इन्होंने स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन सबसे पहले खोजी थी, ठीक है। इम्यूनाइजेशन सबसे पहले एडवर्ड जेनर ने किया था। और जो डीपीटी कुछ होता है, डीपीटी आप जानते हैं, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस का टीका लगता है, छोटे बच्चों में पहले लगाया जाता है डीपीटी का टीका। उसके बाद बीसीजी का टीका, बेसिलस कालमेटे ग्यूरिन ट्यूबरकुलोसिस टीबी का होता है टीका, इसका पूरा नाम है बेसिलस कालमेटे ग्यूरिन्स। और इसके बाद डीटी, डिप्थीरिया और टिटनेस का, ठीक है। अब देखिए, pasteurization simply kills bacteria but does not sterilize milk. Bacteria को तो किल कर देता है लेकिन मिल्क को स्टेरिलाइज नहीं करता है। It free the latter of all vegetative cell pathogen do not endosperm. अभी आपने पढ़ा था कि इंडोस्पर्म पास्चराइजेशन से ख़त्म नहीं होते हैं, ठीक है, इंडोस्पर्म पास्चराइजेशन से ख़त्म नहीं होते हैं। Mycobacterium and Xanthomonas from the nodules of the leaf of Ardisia privata, ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए इसको अलग से मैंने बता रहा हूँ इसको, ठीक। क्लीन बर्जर जो थे उन्होंने ट्यूबरकुलोसिस और एंथ्रेक्स का bacteria खोजा था, और इसके अलावा उन्होंने यल फॉर्म bacteria भी खोजा था, ये याद कर लीजिए। अब देखिए जैसे कि एनसीईआरटी को भी थोड़ा देख लेते हैं। mycoplasma इसमें दिया हुआ है। Mycoplasma are organism that completely lack cell wall, मतलब mycoplasma ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है जिसमें सेल वॉल नहीं होता है। ये smallest, they are smallest living cell known as surviving without oxygen. ये सबसे छोटे लिविंग सेल्स होते हैं जो कि एनारोबिक कंडीशन में पाए जाते हैं। Many mycoplasma are pathogens animals and plant. इसके बारे में हम लोग डिटेल देख लिया है, ठीक है। ये bacteria का बाइनरी फ्यूजन है, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। इसमें तो कुछ देखना नहीं है। आप देख लेते हैं some pathogens causing damage of human being cause form, ये तो हम लोगों ने देख लिया है, इसमें कुछ देखने की जरूरत नहीं है। Bacteria reproduce mainly fissions by spores, sexual reproduction by adopting primitive DNA transfer by transduction conjugations, ठीक है। तो अब ये वीडियो यही समाप्त करते हैं। देखिए इस वीडियो को आप काफ़ी ध्यान से देखिए। एक चीज़ मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि जो नीचे सबटाइटल चलती है वो इम्पोर्टेंट पॉइंट दिए जाते हैं, ठीक है। उसको मेरी मतलब वो ये मत सोचिएगा कि वो ट्रांसलेट करके बताया जा रहा है, तो फ़िलहाल तो वो अभी इम्पोर्टेंट पॉइंट के रूप में हो रहा है। और वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सबसे अच्छा कंटेंट यहाँ पे दूँ। देखिए वीडियो बनाना काफ़ी कठिन काम होता है। एक वीडियो बनाने में करीब चार पाँच, चार से पाँच घंटा लगता है। मुझे क्लास में पढ़ाना, क्लासरूम जो लाइव क्लासरूम होता है वो मुझे आसान लगता है, वहाँ पे आसानी से पढ़ाया जा सकता है। वहाँ मैं जो क्लास लेता हूँ वहाँ पे सौ सौ दो दो सौ बच्चे बैठे रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती और क्लास बड़ी स्मूथली चलती है। लेकिन वीडियो बनाने में काफ़ी दिक्कत आती है, तमाम तरह की दिक्कतें रिकॉर्डिंग में आती है। कभी थोड़ा सा गलत हो जाए तो फिर से पूरा वीडियो डिलीट करके फिर से उसको आप रिकॉर्ड कीजिए, क्योंकि एडिटिंग का बहुत ज़्यादा चांस इसमें नहीं रहता है। तो आप वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, शेयर करेंगे तो ये चैनल बढ़ेगा, क्योंकि ये फ्री चैनल है, ठीक है। और आपके लिए ही अच्छा है, आपके दोस्तों के लिए अच्छा है। किसी तरह का इस पर, इससे, इसमें, इस चैनल में पैसा भी नहीं मांगा जाता है। तो आप, आपसे अनुरोध है कि मेरे इस चैनल को प्रमोट कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।